सिंपल आलू की सब्ज़ी तो हम लोग बनाते रहते हैं तो आज बनाते हैं बिल्कुल नए तरीके की सब्ज़ी। इतनी टेस्टी लगती है आलू कतली की सब्ज़ी। तो जिसे बनाने के लिए मैंने पाँच आलू लिए हैं, इनको छील लेंगे। बनाना इतना आसान है और टेस्ट में ऐसा कि आप बार बार यही बनाना चाहेंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है, इसे आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं और वैसे खाने के लिए भी बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। तो आलू को मैंने छील लिया है, अब इनको इस तरीके से कट करना है गोल गोल। इनको ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा मोटा बनाना है, इस तरीके के होने चाहिए। अगर बहुत पतले बनाएँगे तो वो टूट जाते हैं और उतने अच्छे नहीं लगते हैं। तो इस तरीके से कट करना है आलू को। तो उसके बाद इनको धो लेंगे। तो सारे आलू मैंने काट लिए हैं। कटे हुए आलू को एक बर्तन में डाल देंगे। उसके बाद ऊपर से पानी डाल के दो तीन बार धो लेंगे। हाथ से अच्छे से मसल के पूरा स्टार्च निकाल देंगे। जब एक बार आप इस सब्ज़ी को बनाएँगे ना तो आपके बच्चे आपको बार बार यही बनाने को बोलेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो आलू को मैंने धो लिया है। अब एक कढ़ाई को गरम करेंगे। उसमें एक दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद आलू डाल देंगे। अब इनको चलाते हुए फ्राई करना है। जब आलू के बाहर से ब्राउन लेयर लगेगी तब तक हम इनको फ्राई करते रहेंगे, जब तक कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए हल्के से ब्राउन हो चुके हैं। अब इनको हम निकाल देंगे। उसके बाद उसी बचे हुए तेल में एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। जीरे को थोड़ा तड़कने देंगे। उसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालना है। प्याज को चलाते हुए फ्राई करेंगे। जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगा उसके बाद इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो प्याज फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें मसाले डालेंगे। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। ज़्यादा मसालों का यूज नहीं करना है, कम मसाले में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। सब्ज़ी का कुछ नया स्वाद लाने के लिए मैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। अगर आपके पास हो तो डाल सकते हैं, नहीं तो लाल मिर्च पाउडर तो डाला हुआ है। अब मिला देंगे सारे मसालों को अच्छे से। अब डालना है पिसा हुआ टमाटर। ये एक बड़ा साइज़ का टमाटर को मैंने पीस लिया था। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब सारे मसाले को अच्छे तरीके से पकाना है। तब तक हम इस मसाले को पकाएँगे जब तक इसका पानी सूख न जाए। तो पानी सूख चुका है। अब फ्राई किए हुए आलू ऐड करेंगे और उसके बाद सारे मसालों में आलू को मिला देंगे, मिक्स करेंगे।
इस तरह से आप भी इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइए, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो अब इसे हम ढक के पकने देंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। वैसे तो हमने आलू को पकाया हुआ है, लेकिन थोड़े कच्चे होंगे तो अच्छे से पक जाएँगे। अब कढ़ाई का ढक्कन हटा देंगे तो सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। थोड़ा और टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें हरा धनिया डाल देंगे। बनके रेडी हो चुकी है आलू कतली की सब्ज़ी। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।